नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं lowerpcs भर्ती के विज्ञापन को लेकर। इसका जो विज्ञापन है वो कब तक जारी होगा और कितने पदों पर इस भर्ती का विज्ञापन UPSSSC PET 2022 से जारी करेगा। तो भैया अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। तो भैया सबसे पहली जो खबर है वो यही है कि lowerpcs की भर्ती आपको पेट 2022 से देखने को मिलेगी। और ये बात मैं अपने चैनल पर पिछले छः महीने से बोलता हुआ आ रहा हूं, लेकिन फिर भी बहुत सारे छात्र भरोसा करने को तैयार नहीं हैं। ठीक है, मैंने आपको बता दिया था पहले ही कि पेट 2022 से ही आपको ये भर्ती 100% देखने को मिलेगी। ठीक है, अब कब तक मिलेगी? तो देखिए पेट 2022 की जो वैधता है वो 24 जनवरी 2024 तक है। ठीक है, उससे पहले पहले आपको ये भर्ती 100% देखने को मिल जाएगी। और उम्मीद मानकर चलिए कि नवंबर या दिसंबर तक आपको lowerpcs का विज्ञापन देखने को मिल जाएगा। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि कितने पदों पर इस भर्ती का विज्ञापन UPSSSC जारी करेगा। दोस्तों आपको बता दूं, आपको मैंने पहले बताया था कि 800 के आसपास जो अधियाचन है वो UPSSSC में lowerpcs का रखा हुआ है, लेकिन, लेकिन पेट 2022 से 800 पदों पर यह भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं होगा। ठीक है, विज्ञापन जारी होगा 250 से 300 के बीच में या इसके आसपास। ठीक है, 300 से कम और 200 के ऊपर, यानी कि आप मानकर चलिए 200 और 300 के बीच में ये पदों की संख्या इसमें रहेगी। अब इसके पीछे वजह क्या है? देखिए वजह ये भी है कि UPSSSC बाकी बचे हुए पदों को पेट 2023 से निकालेगा, ये वजह है। अभी आपने देखा होगा, अभी, अ, 8-7 दिन पहले या 4-5 दिन पहले स्टेनो का विज्ञापन जारी हुआ है। ठीक है, 277 पदों पर, जबकि आयोग में 1000 से ऊपर पद रखे हुए हैं। ये सोचने वाली बात है। UPSSSC में 1000 से ऊपर स्टेनो की भर्ती का अधियाचन आया हुआ रखा है, लेकिन UPSSSC ने निकाला कितने का है? केवल 277 का। और उनके इस कम पदों पर विज्ञापन जारी करने के पीछे जो वजह है वो यही है, वो कुछ भर्तियों को पेट 2023 के लिए भी रखना चाहते हैं।
ठीक है, तो उन्होंने 277 का इस बार निकाल दिया और बाकी पदों पर पेट 2023 से जारी होगा। इसी तरह से लोअर का विज्ञापन भी सबसे पहले आपको मैंने बताया था कि 800 के आसपास पदों का अधियाचन UPSSSC में आ चुका है और आज आपको मैं ये बता रहा हूं कि 200 से लेकर 300 पदों के बीच में ही इस भर्ती का विज्ञापन इस बार जारी होगा। विज्ञापन जारी होगा 100%, एकदम 100% बात है ये, आप इस पर बिल्कुल भरोसा कर सकते हैं और तैयारी को आगे बढ़ाते रहिए। लेकिन 800 के 800 पदों पर विज्ञापन जारी नहीं होगा, ये बात भी आपको याद रखनी है। ठीक है, फिलहाल जारी हो जाएगा इतने पदों पर और उसके बाद जो बचे हुए पद हैं उनका विज्ञापन जारी होगा लोअर 2023 से। यानी कि आपको लोअर की जो भर्ती है पेट 2022 के द्वारा भी देखने को मिलेगी और पेट 2023 के द्वारा भी देखने को मिलेगी। पेट 2022 से 200 और 300 के बीच में और पेट 2023 से 500 के आसपास। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है और पूरा जी जान से मेहनत से पढ़ते रहिए। ये विज्ञापन इसी पेट से आना तय है। ठीक है, और जो बात रियल है वो मैंने आपको बता दी, मैं आपको किसी भी धोखे में रखना नहीं चाहता। ठीक है, और जो छात्र मुझसे बहुत पहले जुड़े हुए हैं वो जानते होंगे कि मैंने आपको 800 पद ही बताए थे कि 800 पदों का अधियाचन बिल्कुल तैयार रखा है। लेकिन अब UPSSSC का प्लान चेंज है, उसने कम पदों पर विज्ञापन जारी करने का निर्णय लिया है और बाकी पद आएंगे लोअर दो, दो हज़ार, पेट 2023 से। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आपका आज का वीडियो। और इस भर्ती को लेकर जो भी आपके सवाल हैं वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।